BharOS के बारे में हिंदी में जानकारी। android और iOS operating systems लंबे समय से mobile operating system OS segment पर हावी रहे हैं। एप्पल के अलावा लगभग सभी स्मार्टफोन्स में android ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग करते हैं, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में कई नए स्वदेशी ऑपरेटिंग सिस्टम सामने आए हैं जो android ओएस को चुनौती देने की क्षमता रखते हैं। BharOS भी ऐसा ही एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसके बारे में भारत के 100 करोड़ मोबाइल फोन उपयोगकर्ताओं को लाभ पहुंचाने का दावा किया जाता है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि BharOS क्या है और इसे मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम android का प्रतिद्वंद्वी क्यों कहा जा रहा है। BharOS क्या है? भारत लंबे समय से अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित करने में लगा हुआ है। सरकार की इसी आत्मनिर्भर भारत की सोच को नई दिशा देने की पहल के तहत आईआईटी मद्रास ने स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया है, जो गोपनीयता प्रिवेसी पर सबसे अधिक ध्यान केंद्रित करता है। यहाँ तक कि इस ओएस पर कोई डिफ़ॉल्ट ऐप भी मौजूद नहीं होगा। आईआईटी मद्रास की फर्म जनदक ऑपरेशंस जनदक ऑप्स ने एक नए और स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम की घोषणा की है, जिसे BharOS या BharOS के नाम से भी जाना जाता है। BharOS भारत का एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस मोबाइल ओएस को institute of technology Madras IIT Madras की इंक्यूबेटेड फर्म ने विकसित किया है। बता दें कि इस सॉफ्टवेयर को व्यावसायिक रूप से उपलब्ध किसी भी स्मार्टफोन पर डाउनलोड किया जा सकता है और यह यूजर्स के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करता है। इस ओएस की खास बात यह है कि यह हाईटेक सिक्योरिटी और प्रिवेसी के साथ उपलब्ध है। यानी इस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में यूजर्स को अपनी जरूरत के हिसाब से ऐप्स चुनने और इस्तेमाल करने की अधिक स्वतंत्रता, कंट्रोल और फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। BharOS को android का प्रतिद्वंदी क्यों कहा जा रहा है? Why is BharOS being called Android's rival? IIT Madras के निदेशक वी कामकोटी ने स्वदेशी आत्मनिर्भर मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम BharOS के बारे में विवरण देते हुए बताया कि BharOS उपयोगकर्ताओं को उनकी आवश्यकताओं के अनुसार ऐप्स चुनने और उपयोग करने के लिए अधिक स्वतंत्रता, नियंत्रण और लचीलापन प्रदान करने पर ध्यान केंद्रित करता है। फिलहाल स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम BharOS की सेवाएं ऐसे संगठनों को मुहैया कराई जा रही हैं, जिन्हें सिक्योरिटी और प्रिवेसी की सख्त जरूरत है। वास्तव में, इन संगठनों के उपयोगकर्ता संवेदनशील जानकारी को संभालते हैं और इसके लिए मोबाइल पर रिस्ट्रिक्टेड ऐप्स पर प्राइवेट कम्युनिकेशन की आवश्यकता होती है। ऐसे यूजर्स को प्राइवेट 5G network के जरिए प्राइवेट क्लाउड सर्विस एक्सेस करने की जरूरत होती है।
ऐसे में ये स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम android के मुकाबले ज़्यादा भरोसेमंद माना जाता है। BharOS के साथ कोई डिफ़ॉल्ट ऐप नहीं मिलेगा। BharOS no default apps NDA के साथ उपलब्ध होता है। यानी यूजर्स को इसमें कोई डिफ़ॉल्ट ऐप नहीं मिलेगा। यूजर्स केवल अपने मर्जी के ऐप्स को डाउनलोड और यूज कर सकेंगे। इससे यूजर्स को अपने पर्सनल डेटा पर ज़्यादा कंट्रोल मिलेगा। इसका अर्थ है कि यूजर्स को उन ऐप्स का उपयोग करने के लिए बाध्य नहीं किया जाता है जिनसे वे परिचित नहीं हैं या सुरक्षा की दृष्टि से सुरक्षित नहीं मानते हैं और उन ऐप्स पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा, ये ऑपरेटिंग सिस्टम यूजर्स को उनके डिवाइस में इंस्टॉल किए गए ऐप्स पर ज़्यादा कंट्रोल देता है। उपयोगकर्ता उन ऐप्स को भी चुन सकते हैं जिन्हें वे अपने डिवाइस पर कुछ सुविधाओं या डेटा उपयोग तक पहुंच देना चाहते हैं। सीधे शब्दों में कहें तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम में यूजर्स का कंट्रोल ज़्यादा होता है। BharOS कितना सुरक्षित है? इस सिस्टम को commercial off the shelf handsets पर स्थापित किया जा सकता है। BharOS केवल private app store service PaaS से विश्वसनीय ऐप्स को ही एक्सेस देता है। वास्तव में, पास उन ऐप्स को ही क्यूरेटेड लिस्ट तक पहुंच की अनुमति देता है, जिन्हें पूरी तरह से जांचा गया है और संगठन के कुछ सुरक्षा और गोपनीयता मानकों को पूरा किया है। इसका अर्थ है कि उपयोगकर्ता ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि उनके द्वारा अपने उपकरणों पर इंस्टॉल किए गए ऐप्स उपयोग करने के लिए सुरक्षित हैं और किसी भी संभावित सुरक्षा भेद्यता या गोपनीयता संबंधी चिंताओं के लिए उनका परीक्षण किया गया है। बता दें कि BharOS को Jandak operations private limited Jancorps द्वारा विकसित किया गया था, जिसे आईआईटी मद्रास में इंक्यूबेट किया गया है। जनदक ऑपरेशंस पीवीटी लिमिटेड के निदेशक कार्तिक अय्यर के अनुसार, BharOS native over the air NOTA update देता है, जो उपकरणों को सुरक्षित रखने में मदद कर सकता है।